Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक bravais lattice के बारे में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ हम लोग primitive lattice cell क्या होता है, wigner seitz cell क्या होता है, इसको भी डिस्कस करेंगे। इससे पहले की वीडियोस में हम लोगों ने समझा था crystal और lattice क्या होता है। तो चलिए यहाँ पे समझते हैं bravais lattice। इससे पहले शॉर्ट में जल्दी से रिवीजन करते हैं crystal और lattice का। तो देखिए crystal क्या होता है। crystal ये होता है जैसे कि मान लीजिए कोई भी सॉलिड है आपके पास, जैसे मान लीजिए कोई भी सॉलिड है तो वो सॉलिड किससे बनता है, एटम से मिलके बनता है। तो अगर किसी भी सॉलिड में अगर एटम्स का जो पीरियोडिक अरेंजमेंट है, एटम्स का या फिर आयंस का अगर पीरियोडिक अरेंजमेंट है तो हम उसको कहते हैं crystal या फिर क्रिस्टलाइन सॉलिड। अगर इस तरीके से अरेंजमेंट है, ये देखिए एटम्स है यहाँ पे, अगर इस तरीके से रिपीट हो रहा है सेम स्ट्रक्चर बार बार, तो हम उसको कहते हैं crystal स्ट्रक्चर। आई होप आपको समझ में आया होगा ये crystal स्ट्रक्चर क्या होता है। अब बात करते हैं lattice की। तो lattice क्या होते हैं, ये होता है आपका पीरियोडिक रिपीटेशन ऑफ एटम्स या फिर आयंस, crystal होता है। lattice होता है पॉइंट्स, ये केवल और केवल क्या होते हैं पॉइंट्स, जो कि हम मानते हैं अपने तरफ से। lattice क्या होते हैं, पॉइंट्स होते हैं, ज्योमेट्रिकल पॉइंट्स। ये किस लिए होते हैं, ये crystal को रिप्रेजेंट करने के लिए होते हैं lattice। अब देखिए यहाँ पे ये सारे पॉइंट्स हैं, तो एक पॉइंट पे हो सकता है दो एटम हो, और या फिर हो सकता है एक पॉइंट पे चार एटम हो, या फिर हो सकता है कि एक पॉइंट पे एक एटम हो। तो इस तरीके से lattice को हम यूज करते हैं। lattice पॉइंट्स होते हैं, और जैसे मान लीजिए एक पॉइंट पे दो एटम है तो उसको हम कहते हैं बेसिस। क्या कहते हैं, बेसिस। और यहाँ पे बेसिस जो होता है वो यूनिक नहीं होता है। जैसे मान लीजिए एक पॉइंट पे चार एटम्स भी हो सकते हैं, एक एटम भी हो सकता है, डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है। तो हम कह सकते हैं कि भाई एक पॉइंट पे कितने एटम होंगे उसको हम कहते हैं बेसिस, और पॉइंट्स को हम कहते हैं lattice। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। और यहाँ पे अगर आप lattice प्लस बेसिस करेंगे तो आपको मिलेगा crystal। lattice प्लस बेसिस क्या मिलेगा आपको, crystal। तो आई होप आपको समझ में आया होगा crystal क्या होता है, lattice क्या होता है, पॉइंट्स होते हैं जो कि हम लोग मानते हैं। अब bravais lattice क्या होता है, तो bravais lattice होता है infinite array of discrete point, वही सेम चीज पॉइंट होता है। इसमें हम कुछ ट्रांसलेशन ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, उसको मैं अभी आपको बताऊंगा। इससे पहले समझिए bravais lattice क्या होता है। तो जैसे कि हम अगर इसको bravais lattice मान लें तो bravais lattice क्या होता है, देखिए ये पॉइंट्स जो हैं बहुत सारे, अगर हम मान लीजिए किसी पर्टिकुलर पॉइंट से देखते हैं यहाँ से, तो हमें क्या होना चाहिए, lattice जो होना चाहिए सेम टू सेम दिखना चाहिए, तो उसको हम कहते हैं bravais lattice। इस पॉइंट से देखेंगे तब भी हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इस पॉइंट से देखेंगे तब भी हमें lattice कैसा दिखेगा, सेम टू सेम दिखेगा। इस पॉइंट से तब भी lattice सेम टू सेम दिखेगा, एग्जैक्टली सेम दिखेगा हर पॉइंट से। अब यहाँ पे तो मैंने कुछ पॉइंट्स लिए हैं, यहाँ पे आप इन्फिनिट एरे ले सकते हैं डिस्क्रीट पॉइंट्स के। तो ये आपने समझा कि मतलब किसी भी पॉइंट से देखने पर आपको lattice जो होगा वो एग्जैक्टली सेम दिखेगा, तो उस lattice को हम कहेंगे bravais lattice। और दूसरी चीज bravais lattice की क्या, दूसरी चीज ये है कि मान लीजिए आपको इस पॉइंट से इस पॉइंट पे जाना है, इस पॉइंट से इस पॉइंट पे जाना है, मतलब किसी भी पॉइंट पे आपको जाना है, तो आप लगाएंगे ट्रांसलेशन ऑपरेशन। क्या लगाएंगे, ट्रांसलेशन ऑपरेशन।
तो जैसे मान लेते हैं हमको इस पॉइंट से जाना है इस पॉइंट पे, तो यहाँ से हम एक वेक्टर लेंगे ए और एक वेक्टर लेंगे बी, इस तरीके से ये ए और ये बी। तो यहाँ पे हमें जाना है तो यानी कि बी की तरफ दो, दो यूनिट हमको बढ़ना पड़ेगा और ए की तरफ भी दो यूनिट बढ़ना पड़ेगा। तो इस तरीके से हम यहाँ पे पहुँचेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने कितना लिया, टू ए और टू बी, इस तरीके से हमने लिया। तो यहाँ पे आपका क्या आ गया, R is equal to two A plus two B. तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा रिलेशन। यहाँ पे N one, N two, N three क्या है, इंटीजर है, और ये आर है आपका पोजीशन वेक्टर। अब देखिए आर आपका पोजीशन वेक्टर। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जो हमने लिया है वो टू डायमेंशन के लिए लिया है और यहाँ पे थ्री डायमेंशन के लिए, तो आप थ्री डायमेंशन के लिए भी ले सकते हैं। थ्री डायमेंशन में आपका क्या हो जाएगा, सी भी आ जाएगा। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा कि bravais lattice क्या होता है और ये इस तरीके से हम इसको सॉल्व करते हैं। तो अब चलिए आगे इसको और समझते हैं थोड़ा सा यहाँ पे bravais lattice को। तो देखिए यहाँ पे मैंने कुछ नोट्स भी लिख दिया। यहाँ पे अगर जो डिस्क्रीट पॉइंट आप ले रहे हैं, यहाँ पे मैंने क्या कहा था, डिस्क्रीट पॉइंट को हम कहते हैं bravais lattice, लेकिन क्या होना चाहिए कि मतलब हर पॉइंट से lattice जो होना चाहिए सेम दिखना चाहिए, तो उसको हम कहते हैं bravais lattice. ये दो चीजें मैंने आपको बताई। तो अब यहाँ पे देखिए अगर हम डिस्क्रीट पॉइंट पे एटम्स ले लें तो हमारा crystal बन जाएगा। मैंने आपको बताया था कि भाई अगर हम lattice में क्या ले लें, एक दो एटम या एक एटम कुछ भी ले लें तो हमारा क्या बन जाएगा, crystal बन जाएगा। तो इस तरीके से crystal बनता है। तो इसी तरीके से आप कह सकते हैं कि crystal भी जो हमारा होगा वो हर पॉइंट से लगभग सेम दिखेगा। आपको ये समझ में आया, crystal भी जो होगा हर पॉइंट से सेम दिखेगा। कब, जब lattice हमारा होगा bravais lattice. I hope आपको ये भी अच्छे से क्लियर होगा। ठीक इसी तरह से आप थ्री डायमेंशन के लिए भी निकाल सकते हैं, जैसे ये, ये मैंने टू डायमेंशन के लिए निकाला है, तो यहाँ पे ये आप समझ सकते हैं इस तरीके से। अब हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं ट्रांसलेशन ऑपरेशन के बारे में थोड़ा सा और कि कैसे कैसे अप्लाई करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम लोग टू डायमेंशन के लिए ले रहे हैं, फॉर टू डायमेंशन। तो जैसे मान लीजिए मुझे यहाँ ए लिया हमने और यहाँ पे इस तरीके से बी लिया, तो ये ए है हमारा और ये है बी। आप कुछ अलग तरीके से भी ले सकते हैं। मान लीजिए आपने ए इस तरीके से लिया और बी इस तरीके से लिया, इस तरीके से भी आप ले सकते हैं। तो इस केस में आपका क्या हो जाएगा, मान लीजिए इस पॉइंट पे आपको जाना है तो इस पॉइंट के लिए आपका ये हो जाएगा, आपको इस पॉइंट पे जाना है तो इस पॉइंट के लिए आपका ये हो जाएगा, इस तरीके से। तो आप ए और बी किसी भी तरह से ले सकते हैं, आप इस तरीके से भी ले सकते हैं, आप इस तरीके से भी ले सकते हैं ए और बी, ये आपका इस तरीके से भी हो सकता है ए और बी। तो आई होप ये आपको समझ में आया होगा हम लोग कैसे अप्लाई करते हैं। तो अब हम लोग डिस्कस करने वाले हैं primitive lattice cell. ये है हमारा bravais lattice. तो primitive lattice cell क्या होता है? तो देखिए primitive lattice cell जो होता है वो मिनिमम वॉल्यूम एरिया होता है corresponding to a single lattice point. अब देखिए इसको समझिए आप यहाँ पे। देखिए मान लीजिए जैसे हमारे पास एक पॉइंट यहाँ पे है, तो हमने क्या किया, यहाँ से एक ए वेक्टर खींच दिया और एक बी वेक्टर खींच दिया इस तरीके से। तो इसका मिनिमम एरिया कितना होगा? मिनिमम एरिया तब होगा जब हम केवल एक सेल की तरफ बढ़ें, यानी यूनिट सेल की तरफ। तो ये हमारा हो जाएगा मिनिमम एरिया, उसी को हम कहते हैं primitive lattice cell. तो मिनिमम वॉल्यूम या फिर एरिया, वॉल्यूम कब होगा? देखिए वॉल्यूम होगा आपका थ्री डायमेंशन में, एरिया कब होगा टू डायमेंशन में। तो ये हम टू डायमेंशन में ले रहे हैं तो ये हमारा एरिया होगा यहाँ पे। तो आई होप आपको समझ में आया होगा यहाँ पे A and B, A and B. तो इस तरीके से होता है primitive cell. मिनिमम एरिया जो कि बनता है हमारा, उसको हम कहते हैं primitive cell. अब यहाँ पे देखिए primitive cell के लिए क्या होता है, सिंगल lattice पॉइंट होता है। इसका मतलब क्या है? देखिए इसका मतलब ये है कि आपका देखिए यहाँ पे चार पॉइंट आपको दिख रहे हैं, लेकिन ये सिंगल पॉइंट होगा। कैसे? तो इसको थोड़ा सा ऐसा बड़ा करके दिखा देता हूँ मैं पॉइंट को। ये पॉइंट है हमारे, lattice पॉइंट है। तो ये जो है हमारा, ये वन फोर्थ को काटेगा इस तरीके से, one fourth, only one fourth इस तरीके से, क्योंकि कंडीशन ये है कि सिंगल lattice पॉइंट होना चाहिए एक primitive cell के लिए। तो ये one by fourth area cover करेगा, तो one by fourth into four is equal to one, one lattice point होगा हमारा एक primitive cell के लिए। तो ये आपको समझ में आया primitive cell क्या होता है। इस तरीके से आपका primitive cell होगा। अब आप कुछ अलग तरीके से भी ड्रॉ कर सकते हैं, जैसे मैंने पहले ही बता दिया था आपको, यहाँ पे थोड़ा सा अलग तरीके से भी आप ड्रॉ कर सकते हैं। तो ड्रॉ करते हैं, चलिए ये हमारा ए मान लेते हैं, इसको हम बी मान लेते हैं। तो आपका primitive cell इस केस में ये हो जाएगा, ये ए है और ये बी है। इस केस में आपका primitive cell ये हो जाएगा। और आप अलग-अलग तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं, यहाँ पे अलग-अलग तरीके से आप ड्रॉ कर सकते हैं। मान लीजिए आपने ए इसको मान लिया, बी, बी इसको मान लिया, तो इस केस में primitive cell आपका ये हो जाएगा। तो आप अलग-अलग तरीके से primitive cell को ड्रॉ कर सकते हैं। अब यहाँ पे कंडीशन क्या है कि सिंगल lattice पॉइंट होना चाहिए हर एक सेल के लिए। तो हमने क्या बताया यहाँ पे, one by four into four, that means one fourth cover करेगा पॉइंट को। तो वन फोर्थ कवर करेगा तो one fourth into four is equal to one. अगर हम क्यूब की बात करें यानी थ्री डायमेंशन की बात करें तब क्या होगा, थ्री डायमेंशन की बात करें तो क्या होगा, तो थ्री डायमेंशन के लिए ये हमारा कुछ इस तरीके से होगा। थ्री डायमेंशन के लिए, तो थ्री डायमेंशन के लिए भी वन होना चाहिए, क्योंकि ये primitive cell की कंडीशन ही होती है कि सिंगल lattice पॉइंट होना चाहिए। तो दैट मीन्स ये एट है हमारे पास, one two three four five six seven eight, तो eight into one by eight that means one. तो ये आपने समझा यहाँ पे। अब देखिए और कुछ कंडीशंस बताता हूँ मैं primitive cell की। primitive cell को हम कैसे ड्रॉ करते हैं, तो एक मेथड है हमारा, आपने यहाँ पे ये सीख लिया कि primitive cell को कैसे समझते हैं। अब एक हमारा मेथड है primitive cell को कंस्ट्रक्ट करने का, wigner seitz cell. Wigner Seitz cell भी उसको कहते हैं, जो कि एक primitive cell होता है। तो इसको समझते हैं, चलिए जल्दी से। तो इसके लिए क्या करते हैं, हम lattice लेते हैं। क्या लेते हैं? lattice. इस तरीके से हम lattice को कंसीडर कर रहे हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है wigner seitz cell. इस तरीके से हमने एक lattice को कंसीडर किया। अब यहाँ पे आप कोई बीच में एक पॉइंट ले लीजिए यहाँ पे, फिर क्या करिए आप इसके जो चारों तरफ जो पॉइंट्स है उनसे लाइन ड्रॉ कर दीजिए इस तरीके से। ये मैं आपको बता रहा हूँ wigner seitz cell कैसे कंस्ट्रक्ट किया जाता है, या फिर कह सकते हैं wigner seitz method से आप primitive cell कैसे कंसीडर, कैसे कंस्ट्रक्ट करते हैं। तो एक पॉइंट आपको बीच में लेना है, फिर लाइंस ड्रॉ करना है इस तरीके से, इस तरीके से लाइन ड्रॉ करना है। ये, ये काम आपने पहले किया, एक, एक lattice पॉइंट आपने बीच में लिया, फिर सारे पॉइंट से आपने क्या किया, लाइन को इस तरीके से ड्रॉ किया उनके आसपास के नेबरिंग पॉइंट से। फिर आपको क्या करना है, इन सबका परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करना है। तो इस तरीके से आप सबका परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करिए, इस तरीके से परपेंडिकुलर बाइसेक्ट हम करेंगे ये। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पॉइंट्स तो यहाँ यहाँ पे हैं, मतलब इस सेल में तो पॉइंट नहीं आ रहे इंटरसेक्शन में, लेकिन एक पॉइंट यहाँ पे है, पूरा का पूरा एक पॉइंट अंदर आ रहा है इसके। तो ये है आपका जो भी ये मिनिमम एरिया होगा, इसको हम कहते हैं primitive cell. Primitive cell का डेफिनेशन मैंने आपको बताया कि मिनिमम एरिया जो होता है उसको हम कहते हैं primitive cell. और कंडीशन ये होती है कि एक पॉइंट होना चाहिए, एक सिंगल lattice पॉइंट होना चाहिए एक primitive cell के साथ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सिंगल पॉइंट है यहाँ पे अंदर, ये इस तरीके से। तो ये primitive cell हमारा होगा। और ये किस मेथड से हमने कंस्ट्रक्ट किया है, wigner seitz cell method से। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा wigner seitz cell के मेथड से कैसे हम लोग primitive cell को कंस्ट्रक्ट करते हैं, और bravais lattice आपको समझ में आया होगा। चलिए जल्दी से रिवाइज, रिवाइज कर लेते हैं bravais lattice का। bravais lattice क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए आपके पास बहुत सारे पॉइंट्स है, infinite array of discrete point है। तो bravais lattice ये होता है कि जैसे मान लीजिए आपने कोई पॉइंट से आप लिया, आपने कोई फिक्स पॉइंट लिया यहाँ पे, तो हर पॉइंट से आपको lattice जो होना चाहिए वो एकदम सेम दिखना चाहिए, तो उसको हम कहते हैं bravais lattice. अब आपका क्वेश्चन होगा कि bravais lattice, जैसे कोई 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 lattice होता है bravais lattice नहीं होता है, तो उसका एग्जाम्पल है honeycomb lattice. Honeycomb lattice जैसे कि आपका ग्रेफाइन हो गया, तो वो जो होता है वो bravais lattice नहीं होता, क्योंकि उसका जो होता है हनी कॉम के शेप में होता है, इस तरीके से हनी कॉम के शेप में होता है, इस तरीके से होता है लगातार हनी कॉम के शेप में। तो उसमें क्या होता है, आपको हर पॉइंट से lattice सेम नहीं दिखेगा, तो ये bravais lattice नहीं होगा। हनी कॉम lattice जो होगा bravais lattice नहीं होगा। bravais lattice वो होता है कि जिसके हर पॉइंट से आपको lattice सेम दिखना चाहिए और उस पर हम ट्रांसलेशन ऑपरेशन अप्लाई कर सकें, जिससे हम किसी भी पॉइंट पे पहुंच सकें lattice के। तो I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। इस वीडियो में इतना रखते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.